हेलो फ्रेंड्स आप सभी गावाल का मेरे स्लोग में दोस्तों आज मैं जा रहा हूं माता के मंदिर घूमने जो कि भागघरपुर में है महाली डिस्टिक्ट लगता है पंजाब के हैं तो चलिए गार चलते हैं मंदिर देखते हैं अजय को आए बाइस चलें यह देखिए यह संकर जी की शीविल लेंगा यहां पर अब देखिए शंकर जीविल लेंगा यहां बें हम कुझा भी कर सकते हैं यहां बाठी देखिए यहां पर बहुत प्राचिन मंद्र है तो शंकर जी कर्डंबरू भी है और रिशूर भी है यह बहुत ही शान तेरिया इसके जहाद है हम जादर तेज में आप बोलू गाली कि दोस्तों सबसे पहले मंदिर में आख संकर जी के पास हुए फेले आखिए घंकि इसे बढ़ाएंगे अवाद भी हुआ है देखिए इस अच्छा यहां पर बनाए मैं तुमसी जी के यहां पर पूझा करते तुमसी जी और यहां पर है इस भागवान के यहां भी फोट य यहां पर सीट आराम पूरी टाइलों के लिखावाई इतने अच्छे से इधर से देखिए गाई यहां पर हनुमान जी का मंदिर साथ अंदर बहुत ही प्यारा मंदिर है यहां पर आप अराम कभी आ सकते हैं कि अब दर्जिन कर सकते हैं अब यह बहुत ही शान ते रिया यहां पर देखें यहां इस कितना अच्छा लग रहा है वह देखिए अब हनुमान जी कि इतने बड़ी पोटो भी लगे हैं आप अंदर मूर्ती और यहां बारी पोटो लगी है अनुमान चालीस यहां पूरी लि गाउन है कि मैं बचपान से मुमान जी को बहुत मानता है महानमान से फुदा भी बचपान से परखाया हूँ दोस्ते देखिए सनी देव का मंदिर जय शनी देव के इसे वी नाति की बजाएंगे यहां देखिए यह रादा कृश्प जी पांदिर तो दिक ही है यहां पर चोटे है नंद गोाल, प्रापासी मुं देखिये गया यह धि कि चोट अंद गोपृ बैटे में खरमा घ्रिशनुझी यह देखिए यह चोटे से इनन्द गोपाल जी बैठे जब बच्पन में चोटे थे तो और यह देखिए गाईज उपर एक और शिवलिंग है यह शंकर जी की यहाँ पर भी चोटी शिवलिंग रखी है और यहाँ पर उपर खड़े उपर दोस्तों आप पूरे जाउत्रफ का नजार आ रही सके लिए समंदिर वो सब को देख सकते उपर खड़े यह बर्गत का पेंद ही इतना बड़ा है तो गाईज यह चोटा संमंदिर माया बहुत ही प्यारा और देखे सामने दिखे यह इदर गुर्दवारा भी है वहां पर शिख धरम का वहां पर गुर्दौ आर्म अपर बहुत बड़ा आप बहुता ऐ है दोनों पासवास में जितने भी शिख लोग है वो यहां मंदिर भी आते हैं और जितने भी मंदर में लोग आते हैं वो गुर्दवारी में भी जाते हैं तो दोनों जगे बहुत यह अच्छा मेल जोले यहांपर जी और यह देखी गाइस यह बर्गत्वे पड़के नीचे एक और मंतर देखिए यह खेड़ा मंदिर हैं यह खेड़ा मंदिर है गाइस बाबाश्री हर्दवारी नात जी का देखिए यहां अच्छी तरह से इन सब की प्रतिमा को रखा गया है बहुत सारे भगवान दिख जाएंगे देखिए अंदर देखिए अंदर का नजारा कितना प्यारा लग रहा है देखिए जैश्री राम चासो हत्र देखिए दोस्तो यह इकिंटें यहां पर योग होता यहां पर इस दिखिए ज form लग रहा है मुगि लिए बहुत ही प्राचीन मंदिर हाक है तो चाहँ देखिए आप आई का पानी मिलता आप और आप यहां न वहांगा है की पीने के लिए कि दोस्तों ये काली माता का मंदीर है देखिए ये काली माता के अगल बगल एक हरुमान जी का भी है मूर्ति और साइड में शीतला माता के भी मूर्ति है और देखिए दान पात्र यहां पर आप दान कर सकते हैं यह देखिए कितना उचा है यह मंदिर और यह देखिए गाइज यह है शेर इतना बड़ा शेर और इसके सेर देखो परसाद भी खाता है हमारा शेर लहें इसमें जली भी आपको मिल जाएगी बतासा मिल जाएगा और दुश्री और मिस्ति के पर शोटी शोटी चीटियां देखिए गोरखनार जी बैठ है जोई गोरखनार जी और यह देखिए गाइज यह चरण पादुका यह जश्री राम जी पहनते तो चिस्त्रा उस्त्रा पी चरण पादुका यहां पर आपको दिखेंगे देखने जाएगी यह देखिए यह है पीर जी का मंदिर जय जहार पीर और गोगा जी का यह देखिए कितना चंद रहा है और अंदर से देखिए दोस्त्री यहां काफी कुछ समा रखा हुआ है यह देखिए यह देखिए काफी कुछ यहां पर हुए यह देखिए संद्री माता की फोटो यह पर लगी हुई है यह बाबा नाहर सिंग जींग का फोटो भी लगा हुआ है पेरा भ ईयू钫ू बहुत ही आप मोहुदि यह देखिए यह देखिए ये देखिए। काफी कुछ है यहां पर ये मातमानसादेवी इस साथ देखिए यहæ काली माता, और इस तरह पहीं है भाहराओ जी और यह सामने जो है यहां गोगा जी जहार पीष जो है इनका दो शीरे उनकी मंदर है और यह नहार ांक से यह काफिक इस अच्छा यहां पर बन्दिर को बना गया है देखेंगा सब रहा से यहां पर अशज़ा हम पोगा सकाईं। यह देखिया को है आकि अहीं पर अम्रूद का फल भी मतल अम्रूद का पेड़े इसमें अमरूद लगते हैं इसे आपको पुरा पीछे बैक साइड से गुमके दिखा दे रहा हूं गयों गाई अ यह देखिए गाइस और यहां देखिए गाइस इस मंदिर पर देखिए क्रिशन जी की मूर्ति है शंकर जी की मूर्ति है माता की मूर्ति है सारे भगवान की मूर्ति है आप एक साथ तो वैस चारो तरफ से यहां पर मंदिर ही मंदिर हैं आपको देखना मिल जाएंगे एक परादिर के अंदर है सारे मंदिद ए यह देखिए गएस इफिर हम उच जगए आ गया जहां से गये गये देखिये फिर यह वाट लाग लाग जहांपर हमने पानि पिया था देखिए यह भी मंदिद आ और यह बर्गत का प्यड बढ़ा-सा रखिया इस जगह पर यहां पर और यह है वो में गेट जहां से हम अंदर आये थे अब यहीं से हम बाहर भी जाएंगे तो आज आपको मैंने दिखाया कितना बड़ा विशाल मंदीर है जो हम ने देखा है और मुझे भूआत ही मज़ा है और मुझे खाने के लिए देखिए परसाद भी मिल गया है तो अब मैं चलता हूं घर तो गाइज अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हैं